Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं बनाने वाली हूँ गोभी के मसालेदार पराठे, वो भी चावल के आटे से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है और मैंने आधा मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरे मिर्च और सात से आठ लहसुन की कलियाँ। अब इन सारी चीज़ों को मिक्सर में डालेंगे और थोड़े से फ्रेश हरा धनिया डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब मैंने एक मिक्सिंग बाउल में दो कप चावल का आटा लिया है। ये होममेड चावल का आटा है। मैंने इसे कैसे बनाया है इसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड किया है, आप चाहे तो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अब मैं इसमें तैयार किया हुआ पेस्ट ऐड कर रही हूँ और साथ ही मैं यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच सब्जी मसाला ऐड कर रही हूँ और मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जी मसाला डालने से पराठे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक बैटर बनाएंगे। मैंने यहाँ पे गर्म पानी लिया है। गर्म पानी डालने से चावल का आटा जो है वो पानी अच्छे से एब्जॉर्ब करता है और उससे पराठे जो है बहुत सॉफ्ट बनेंगे। पानी को हमें एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो बैटर जो है बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। पर बैटर का कंसिस्टेंसी हमें ऐसा चाहिए। अब मैं इसमें एक बड़ा साइज़ का प्याज फाइनली चॉप किया हुआ डाल रही हूँ और डेढ़ कटोरी पत्ता गोभी डाल रही हूँ। पत्ता गोभी को मैंने ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिए हैं और अभी इसे बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुझे बैटर थोड़ा थिक लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और पानी को भी बैटर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप कोई भी तेल ले सकते हैं जो आप हर दिन के खाने में यूज़ करते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बैटर में। हमें इस स्टेज पे बैटर का कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक रखना है क्योंकि नमक डालने से पत्ता गोभी से भी पानी निकलता है। अब बैटर को ढक के पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। पंद्रह मिनट बाद आप बैटर को देख सकते हैं। बैटर का जो कंसिस्टेंसी है ऐसा होना चाहिए। बैटर बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे पराठे जो है अच्छे नहीं बनेंगे। अब मैंने एक तवा को गरम कर लिया है। अब मैं इसमें एक चम्मच तेल डाल रही हूँ और अभी उसमें बैटर को डालेंगे और स्पैचुला की मदद से बैटर को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। मैंने यहाँ पराठे को बनाने के लिए आयरन का तवा यूज़ किया है। आप कोई भी तवा या पैन यूज़ कर सकते हैं, बस वो थिक बॉटम वाला होना चाहिए, नहीं तो पराठे जो है वो हमारे तवे के तले में चिपक जाता है और निकालने में प्रॉब्लम होती है। अब पराठे को एक साइड से थोड़ा सेकने के लिए देंगे।
आप देख सकते हैं पराठे जो है वो साइड साइड से थोड़ा सा सिक चुका है। अब हम इसे पलट देंगे। मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखा था। अब पराठे को भी नीचे साइड से सेकने देंगे। मैं साइड साइड में थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ ताकि पराठे जो है वो इजीली निकल जाएँ। हमें पराठे को लो फ्लेम पे ही सेकना है ताकि पराठे जो है वो अच्छे से पक जाएँ। एक पराठे को बनने में कम से कम सात से आठ मिनट का समय लगता है। अब पराठे को हम वापस पलटेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हाई फ्लेम पे दोनों साइड से सेक लेंगे दो मिनट के लिए। अब हमारा पहला पराठा रेडी है। अब हम इसे प्लेट पे निकाल के रख देंगे और इसी तरह से बाकी के पराठे बना लेंगे। मेरे इस बैटर से करीब पाँच पराठे बन के रेडी हुए हैं। गेहूँ के आटे से बने हुए गोभी के पराठे तो बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार चावल के आटे से बने हुए गोभी के पराठे को ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी और अपना एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर कीजिए कमेंट्स के थ्रू। पत्ता गोभी के इस पराठे में ना आटा गूंदने का झंझट रहता है, ना स्टफिंग का झंझट रहता है, बस सब तैयार कर लीजिए, घोल लीजिए और झटपट बना लीजिए। अगर हमें किसी दिन सुबह का नाश्ता जल्दी बनाना रहता है तो हम इसे रात को ही रेडी कर सकते हैं और फ्रिज में रख सकते हैं और सुबह को इसे फ्रिज से निकाल के और झटपट नाश्ता रेडी कर सकते हैं। टेस्टी और मसालेदार गोभी का ये पराठा बहुत ही कम समय पे बनके तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरे आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।